नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Cm Hemant ने आपकी योजना आपकी सरकार के तीसरे चरण का किया शुभारंभ। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन वीर शहीद सिद्धू कान्हू, चांद भैरव और वीरांगना फूलो झानो को नमन कर आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तीसरे चरण का शुभारंभ किया। इन वीर शहीदों की पावन धरती बरहेट साहेबगंज में समारोह को संबोधित करते हुए सीएम ने कहा है कि अधिकारी तमाम कल्याणकारी योजनाओं की पोटली बनाकर आपके दरवाजे पर जाएंगे और पूरे मान सम्मान के साथ आपको आपका हक अधिकार देंगे। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान का पिछला दो चरण काफ़ी सफल रहा। इस दौरान लाखों आवेदन मिले थे, जिनका निपटारा करने के साथ लोगों को सरकार की योजनाओं से जोड़ा गया था। इन दो अभियानों की सफलता के बाद सरकार ने फिर से इसे शुरू करने का निर्णय लिया। इसके तहत 24 नवंबर से 26 दिसंबर तक Jharkhand की सभी पंचायतों में शिविर लगाकर लोगों से आवेदन लिए जाएंगे, उनकी समस्याओं का निराकरण होगा और सरकार की योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। इस मौके पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सांसद विजय हंसदा उपस्थित थे। तीन लाख वैकेंसी फिर भी नहीं दे रहे नौकरी, सरकार पर भड़के विधायक लोबिन। Jharkhand की सत्ताधारी दल Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम ने फिर एक बार अपनी ही सरकार एवं मुख्यमंत्री के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। हेमंत सोरेन सरकार के लगभग चार साल पूरे होने को हैं। ऐसे में चुनावी वादों की याद दिलाते हुए उन्हीं के दल के विधायक ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर वादा खिलाफी का गंभीर आरोप लगाया। लोबिन हेम्ब्रम आरोप लगाते हुए कहा है कि Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने अपने घोषणा पत्र में पाँच लाख युवाओं को प्रतिवर्ष सरकारी नौकरी देने का वादा किया था, जो अब तक खोखला ही साबित हुआ है। हकीकत यह है कि सरकार में अलग अलग लेवल पे लगभग तीन लाख से ज़्यादा रिक्त पद हैं, जिन पर नियुक्ति के लिए इश्तेहार नहीं निकाले जा रहे। हेम्ब्रम ने कहा है कि नियुक्ति पत्र बांटने का जो बड़े बड़े विज्ञापन अखबारों में हेमंत सोरेन सरकार के द्वारा प्रकाशित किए जा रहे हैं, दरअसल वह रघुवर दास सरकार के समय नियुक्ति प्रक्रिया पूरी की गई थी। हेमंत सोरेन सरकार की चौथी वर्षगांठ पर आंदोलन तेज करेंगे गुरुजी। Jharkhand में टेट पास सहायक अध्यापक पिछले पंचानवे दिनों से एक मांग वेतनमान के नारे के साथ राजभवन के समक्ष धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इस पंचानवे दिनों में कई बार सहायक अध्यापकों ने सत्ताधारी दलों के विधायकों और मंत्रियों के आवास घेराव और झामुमो, कांग्रेस और राजद के प्रदेश कार्यालय का घेराव भी किया, लेकिन टेट पास सहायक अध्यापकों को सिर्फ आश्वासन की घुट्टी ही पिलाई गई। इस बीच इन आंदोलनरत शिक्षकों ने राज्य स्थापना दिवस पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम के दौरान भी शांति बनाए रखी, लेकिन अब टेट पास अध्यापकों का सब्र जवाब दे रहा है।
अब आंदोलनरत सहायक अध्यापकों ने हेमंत सोरेन के नेतृत्व वाली सरकार गठन की चौथी वर्षगांठ पर जोरदार आंदोलन करने की योजना बनाई है। बता दें, राज्य में चल रही वर्तमान महागठबंधन की सरकार में सीएम के रूप में हेमंत सोरेन ने 29 दिसंबर 2019 को शपथ ली थी। इसके साथ कांग्रेस कोटे से आलमगीर आलम और राजद से सत्यानंद भोक्ता ने भी मंत्री पद की शपथ ली थी। ऐसे में टेट पास सहायक अध्यापकों की योजना दिसंबर के अंतिम सप्ताह में राजभवन में जोरदार धरना प्रदर्शन करने की है। अबुआ आवास योजना पर राजनीति, भाजपा ने कहा सरकार का दिया बुझने वाला है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को साहेबगंज के गोपालडीह से महत्वाकांक्षी अबुआ आवास योजना का शुभारंभ किया है। इस योजना के तहत राज्य के आठ लाख वैसे लोगों को घर उपलब्ध कराने की है जिन्होंने नई गृहस्थी बसाई है और प्रधानमंत्री आवास प्लस योजना के लिए आवेदन कर रखा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा इस योजना का शुभारंभ करते ही इसको लेकर राजनीति शुरू हो गई है। भारतीय जनता पार्टी और आजसू पार्टी इसे राज्य के गरीब जरूरतमंदों के साथ एक और छल्ला करार दिया है। उन्होंने कहा है कि जो योजनाएँ वर्तमान सरकार अपने कार्यकाल में पूरी नहीं कर सकती उसे आनन फानन में शुरू किया जा रहा है। वहीं झामुमो और कांग्रेस ने प्रधानमंत्री आवास योजना प्लस योजना की राशि केंद्र की सरकार ने लटका रखी है। ऐसे में केंद्र के सौतेलापन का जवाब है अबुआ आवास योजना, जिसके तहत लाभुक को तीन कमरा का घर दिया जाएगा। Ranchi के डोरंडा में एक आर्मी के जवान का शव मिला। राजधानी Ranchi के डोरंडा इलाके में आर्मी के एक जवान का शव मिला है। इस मामले की जानकारी जैसे ही पुलिस को मिली, पुलिस मौके पर पहुँच गई है और मामले की छानबीन में जुट गई। इसकी जानकारी मिलिट्री पुलिस को भी दे दी गई है और उसकी भी टीम मौके पर पहुँच चुकी है। जवान की पहचान मनोज कुमार के रूप में हुई है। हालाँकि अभी तक ये साफ नहीं हुआ है कि ये हत्या है या फिर आत्महत्या। बता दें, राजधानी के डोरंडा इलाके से आर्मी के जवान मनोज कुमार सिंह का शव बरामद किया गया। Ranchi के सिटी एसपी राजकुमार मेहता ने बताया कि मनोज कुमार सिंह की तैनाती जमशेदपुर के सोनारी में थी। वह डेढ़ महीना पूर्व Ranchi आए थे और दीपा टोली कैंट में ड्यूटी कर रहे थे। dumka पहुँचे बाबूलाल मरांडी ने कहा, मिशन 2024 के लिए तैयार हो जाए कार्यकर्ता। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने शुक्रवार को dumka परिसर में पार्टी कार्यकर्ताओं से कहा है कि वह मिशन 2024 के लिए पूरी तरह से तैयार हो जाए। उन्होंने कहा है कि लगातार तीसरी बार केंद्र में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनाकर भाजपा जीत की हैट्रिक लगाएगी। उन्होंने कहा है कि भाजपा लोकसभा चुनाव की तैयारी में जुट गई है और इसके साथ साथ Jharkhand में विधानसभा की भी तैयारी कर रही है। पार्टी कार्यकर्ता बूथ स्तर पर तैयारियों में जुटे और एक एक बूथ को सशक्त बनाए। उन्होंने कहा है कि बूथ जीतेंगे तभी चुनाव जीत पाएँगे।
होमगार्ड को मिले समान काम के बदले समान वेतन, हाई कोर्ट ने लगाई फटकार। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एस एन पाठक की अदालत में होमगार्ड जवानों को समान काम के बदले समान वेतन देने के आदेश का पालन नहीं किए जाने पर दाखिल अवमानना याचिका पर सुनवाई हुई। होमगार्ड के जवानों को समान कार्य के लिए समान वेतन न मिलने पर कोर्ट ने नाराजगी जताई है। सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार को आदेश का अनुपालन करने का निर्देश दिया। अदालत ने मौखिक रूप से कहा है कि अगर अगली सुनवाई तक कोर्ट के आदेश का पालन नहीं किया जाता तो गृह सचिव और होमगार्ड डीजी को कोर्ट में उपस्थित होना होगा। मामले में अगली सुनवाई 9 फरवरी को होगी। पाकुड़ में पाँच बच्चों की मौत के बाद गाँव पहुँची स्वास्थ्य विभाग टीम। जोरडीहा पंचायत के बड़ा कुटलो गाँव में एक सप्ताह में हुई पाँच बच्चों की मौत के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम शुक्रवार को गाँव पहुँची है। मृतकों में 12 वर्षीय छीता मरांडी, तीन वर्षीय डेट बाबू मरांडी, तीन वर्षीय लीलमुन्नी मुर्मू और दो वर्षीय सुनीता मुर्मू व पाँच वर्षीय माइकल मरांडी शामिल हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने गाँव में शिविर लगाकर ग्रामीणों की स्वास्थ्य जाँच की। टीम में शामिल सदस्यों ने ग्रामीणों के मलेरिया, ब्रेन मलेरिया, डायरिया आदि की जाँच की। जाँच में सात ब्रेन मलेरिया व एक मलेरिया के मरीज निकले हैं। चिकित्सकों की निगरानी में सभी का इलाज शुरू किया गया है। प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर मुकेश कुमार ने बताया है कि बच्चों की मौत की सूचना मिलते ही जाँच के लिए तुरंत स्वास्थ्य टीम का गठन किया गया है। पलामू में आंगनवाड़ी सेविका के चयन में गड़बड़ी, सीडीपीओ पर हमला। पलामू जिले के नवा जयपुर थाना क्षेत्र के रुदीडी आंगनवाड़ी केंद्र पर सेविका चयन में गड़बड़ी का आरोप ग्रामीणों ने लगाया है। आक्रोशित लोगों ने सीडीपीओ अनीता कुमारी के वाहन पर हमला कर दिया और वाहन का शीशा तोड़ दिया। सीडीपीओ ने नवा जयपुर थाना में रवि प्रसाद, नकुल कुमार, सिरो चौहान, सविता देवी सहित पाँच लोगों के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई है। ग्रामीणों द्वारा भी सीडीपीओ व महिला पर्यवेक्षिका पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। पुलिस का कहना है कि दोनों तरफ से आवेदन प्राप्त हुआ है, मामले की छानबीन की जा रही है। आरक्षण बिल पर कुंडली मारे बैठा है राजभवन, Cm Hemant. मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि उनकी सरकार ने पिछड़े वर्ग को सत्ताईस फीसदी आरक्षण देने व गरीबों के आरक्षण को बढ़ाने के लिए विधानसभा से बिल पास कर कानून बनाने के लिए कदम बढ़ाया, लेकिन राजभवन इस बिल पर कुंडली मारकर बैठ गया है। आदिवासियों को अलग धर्म कोड देने के लिए सदन से पारित प्रस्ताव पर भी विरोधी कुंडली मारकर बैठ गए हैं। मुख्यमंत्री शुक्रवार को बरहेट के गोपालडीह में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार के तीसरे चरण का शुभारंभ करने के बाद सभा को संबोधित कर रहे थे। इसी मौके पर सीएम ने 212 करोड़ से अधिक की विकास व कल्याणकारी योजनाओं का शिलान्यास और उद्घाटन भी किया है।
बाबा बागेश्वर धाम सरकार के कार्यक्रम को लेकर 30 नवंबर को हाई कोर्ट में सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट के जस्टिस गौतम कुमार चौधरी की अदालत ने मेदिनीनगर पलामू में बाबा बागेश्वर धाम सरकार पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के प्रस्तावित कार्यक्रम की अनुमति के मामले में दायर याचिका पर सुनवाई की। मामले की सुनवाई के दौरान प्रार्थी का पक्ष सुना। इसके बाद मामले की विस्तृत सुनवाई के लिए अदालत ने 30 नवंबर की तिथि निर्धारित की है। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से अदालत को बताया गया है कि 10 से लेकर 12 दिसंबर तक पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री का कार्यक्रम मेदिनीनगर के खनवा गांव रजवाडी में प्रस्तावित है। समिति ने कार्यक्रम को लेकर उपायुक्त को 9 अक्टूबर को अनुमति देने के लिए आवेदन दिया था। उल्लेखनीय है कि प्रार्थी हनुमंत कथा आयोजन समिति के सचिव दीनानाथ राम ने याचिका दायर की है। विधायक अंबा प्रसाद और योगेंद्र साव के खिलाफ शिकायत वापस। भारी राजनीतिक दबाव की वजह से हजारीबाग जिला प्रशासन ने सरकारी जमीन पर अवैध कब्जा करने के मामले में प्राथमिकी का प्रारूप बदल दिया है। अंचल अधिकारी ने 22 नवंबर को कांग्रेस विधायक अंबा प्रसाद और पूर्व विधायक योगेंद्र साव के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का अनुरोध करते हुए थाना को आवेदन दिया था। इसी मामले में 23 नवंबर को थाने को दूसरा आवेदन दिया गया, जिसमें जमीन कब्जा करने के आरोप में अज्ञात लोगों पर प्राथमिकी दर्ज करने का अनुरोध किया गया। वहीं आवेदन में लिखा गया है कि कैंटोनमेंट मौजा की 50 डिसमिल जमीन पर अज्ञात लोगों द्वारा कब्जा किया जा रहा है। यह जमीन मोहम्मद एहसान को लीज पर दी गई थी। होटवार जेल में मिल रहा खैनी सिगरेट गुटखा, रिपोर्ट में चौंकाने वाले खुलासे। Ranchi के होटवार स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा में खैनी सिगरेट व गुटखा की बिक्री होती है। गुटखा प्रतिबंधित होने के बावजूद जेल में बिक रहा है। यह जानकारी Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने शुक्रवार को अपनी रिपोर्ट के माध्यम से गृह कारा एवं आपदा प्रबंधन विभाग के अपर मुख्य सचिव अविनाश कुमार को दी है। उपायुक्त ने एडीएम विधि व्यवस्था राजेश्वर नाथ आलोक के नेतृत्व में गठित टीम की 21 नवंबर के जेल निरीक्षण में मिली जानकारी से गृह सचिव को अवगत कराया है। Ranchi आएंगे नीतीश कुमार, तैयारियों में जुटे पार्टी पदाधिकारी। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आगामी लोकसभा चुनाव तथा जदयू के प्रदेश में मजबूती को लेकर अगले वर्ष जनवरी में Ranchi आएंगे। पार्टी नीतीश कुमार के प्रस्तावित दौरे को लेकर तैयारी में जुट गई है। नीतीश कुमार के प्रस्तावित दौरे की तैयारियों की समीक्षा और आवश्यक दिशा निर्देश के लिए जदयू के प्रदेश प्रभारी और बिहार सरकार में मंत्री डॉक्टर अशोक कुमार चौधरी 28 और 29 नवंबर को तथा राष्ट्रीय अध्यक्ष राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह 30 नवंबर को Ranchi में उपस्थित रहेंगे। इस दौरान वह पार्टी के सभी पदाधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक भी करेंगे।
टाटा नगर स्टेशन के पास बेपटरी हुई ट्रेन की बोगी। Jharkhand में जमशेदपुर के टाटा नगर लोको यार्ड के सिक लाइन में ट्रेन का एक डिब्बा बेपटरी हो गया। इसके कारण वॉशिंग लाइन में यातायात पूरी तरह से ठप हो गया। इसके कारण टाटा जम्मूतवी, टाटा यशवंतपुर व टाटा थावे एक्सप्रेस की रैंक फंस गई है। इसके कारण टाटा नगर स्टेशन प्रबंधन को बार बार तीनों ट्रेन को रीशेड्यूल करना पड़ा, जिसके कारण यात्रियों ने ठंड के कारण स्टेशन में जमकर हंगामा किया। रेल प्रशासन की टीम शाम लगभग पौने आठ बजे तक बेपटरी डिब्बे की एक ट्रॉली को वापस पटरी पर ले आई, लेकिन रेलवे ट्रैक का फिटनेस सर्टिफिकेट लेने व अंडरपास की खुदाई व मिट्टी की मोटाई की समीक्षा करने में देरी हुई। हालाँकि रेल प्रशासन ने पहले शाम पाँच बजे रवाना होने वाली जम्मू तवी को शाम पाँच बजकर पाँच मिनट के बजाय साढ़े सात बजे और यशवंतपुर एक्सप्रेस को शाम साढ़े छः बजे के बजाय साढ़े आठ बजे तक रिशेड्यूल किया गया। हेमंत सोरेन को सता रहा गिरफ्तारी का डर, बाबूलाल मरांडी। पाकुड़ के अमड़ा पहाड़ प्रकृति विहार में भाजपा कार्यकर्ताओं के साथ बैठक के बाद पत्रकारों से बात करते हुए भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि राज्य में भाजपा का जनाधार बढ़ रहा है, जिससे राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की बेचैनी बढ़ गई है। उन्होंने कहा है कि साहेबगंज में हुए एक हज़ार करोड़ के खनन घोटाला में ईडी के द्वारा पाँच बार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को नोटिस दिया जा चुका है, लेकिन हेमंत सोरेन को गिरफ्तारी का डर सता रहा है। होटवार जेल जाने के डर की वजह से ही वह ईडी के सामने पेश नहीं हो रहे। उन्होंने हेमंत सरकार पर हमला बोलते हुए कहा है कि सरकार ने राज्य के लोगों को ठगने का काम किया है। पिछले चार सालों में रोजगार देने का नारा घोषणा तक ही सिमट रहा, वहीं जनता सब समझ चुकी है, इसलिए उनकी घोषणाओं या कार्यक्रमों से कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। संविधान दिवस से केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार के खिलाफ राजभवन के समक्ष महापड़ाव का आगाज। राष्ट्रव्यापी आंदोलन के तहत संयुक्त किसान मोर्चा एवं संयुक्त ट्रेड यूनियन के आह्वान पर 26, 27 व 28 नवंबर को Ranchi के राजभवन के समक्ष महापड़ाव ऐतिहासिक होगा। ये बातें प्रेस वार्ता में शुक्रवार को अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव महेंद्र पाठक, एटक के महासचिव अशोक यादव, वहीं सिट्टू के अनिवार्य बोस, अखिल भारतीय किसान महासभा के पूरन महतो, मजदूर नेता अजय कुमार सिंह ने कही है। वक्ताओं ने कहा है कि केंद्र की मोदी सरकार से जनता उब चुकी है। केंद्र सरकार के सारे दावे झूठे साबित हो रहे हैं। किसानों के कई महीने चले आंदोलन से मोदी सरकार को पीछे हटना पड़ा था। सड़क हादसे में घायल हाई कोर्ट के युवा अधिवक्ता अंकित तिवारी का निधन। Jharkhand हाई कोर्ट के युवा अधिवक्ता कमड़े निवासी अंकित कुमार तिवारी बत्तीस वर्षीय का शुक्रवार को रिम्स में इलाज के क्रम में निधन हो गया। कोर्ट से अपने घर जाने के क्रम में गत 8 नवंबर को नयास राय के पास अज्ञात वाहन की चपेट में आ जाने से वे गंभीर रूप से घायल हो गए थे।
उनकी गंभीर स्थिति को देखते हुए उन्हें रिम्स रेफर किया गया था, जहां शुक्रवार सवेरे पाँच बजे उन्होंने दम तोड़ दिया है। हरमो स्थित शमशान घाट में शुक्रवार को अपराह्न तीन बजे उनका अंतिम संस्कार कर दिया गया है। पलामू में आपकी सरकार आपके द्वार से आए ग्यारह हजार नौ सौ छत्तीस आवेदन। पलामू उपायुक्त शशि रंजन ने आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के पहले दिन पंसा, लुम्बा, सतबहिनी, हुसैनाबाद नगर पंचायत के वार्ड नंबर बारह सहित छतरपुर के सुशीगंज पंचायत में आयोजित शिविरों में हिस्सा लिया। पहले दिन पलामू जिले के विभिन्न प्रखंडों के विभिन्न पंचायतों में आयोजित शिविरों में ग्यारह हजार नौ सौ छत्तीस आवेदन प्राप्त हुए। इनमें कई मामलों का ऑन स्पॉट निष्पादन भी किया गया। मौके पर उपायुक्त शशि रंजन ने कहा है कि इस विशेष अभियान का एकमात्र उद्देश्य सरकार द्वारा चलाई जा रही विभिन्न कल्याणकारी योजनाओं को अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति तक पहुंचाने का है। इस अभियान के माध्यम से आपके अधिकारों को आपके घर तक पहुंचाने का प्रयास किया जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप सरकारी योजनाओं के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं तो Jharkhandi News का Facebook Page को फॉलो करना ना भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक करना भी ना भूलें। धन्यवाद।